और इस बल्ब को अगर हम तीन बल्ब के साथ सीरीज़ के अंदर जलाएंगे तो ये कितनी रोशनी करेगा उसे देखते हैं। और ये तीनों के तीनों सीरीज़ में जुड़े हुए हैं और सीरीज़ में जब इनको जोड़ा जाएगा तो इनके अंदर से कितना करंट फ्लो होगा और कैसे रेजिस्टेंस काम करेगा उसे देखते हैं। तो इसे ऑन करो। तो अभी आप लोग ये देख पा रहे होंगे कि ये इस तरह से जल रहे हैं और इनको अभी जब एक बल्ब जलाया था तो इससे ज़्यादा रोशनी कर रहा था और जैसे ही हमने इसको सीरीज़ में लगाया तो सीरीज़ में लगाने की वजह से इनका टोटल रेजिस्टेंस बढ़ गया। अगर एक का रेजिस्टेंस are था तो टोटल हमारे पास थ्री are हो गया, जिसकी वजह से यहाँ पर जो हमें आउटपुट मिलेगा पावर का वो कम हो जाएगा। पैरेलल के अंदर जोड़ रखे हैं तो किस तरह से ये रोशनी करेंगे। अभी सीरीज़ के अंदर देखा था तो ऑन कर दो इसको। तो अब पैरेलल के बाद लाइट ऑफ करना जरा। तो अब जो इसकी रोशनी आप देख रहे होंगे पहले के कंपैरिजन में जो आप सीरीज में जला रहे थे उससे बहुत सारी है, ठीक है। तो जब सीरीज में जला रहे थे तो यहाँ पर रोशनी कम मिल रही थी क्योंकि टोटल रेजिस्टेंस बढ़ जा रहा था और पैरेलल के अंदर टोटल रेजिस्टेंस कम हो जाता है, तो यहाँ पर इतनी रोशनी देखने को मिलती है।